हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं वर्तमान में भारत में कौन क्या है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक भी होता है और इससे बड़े क्वेश्चन बनते हैं और ये हर एक स्टूडेंट का बड़ा जिज्ञासा वाला टॉपिक रहता है कि वर्तमान में कौन क्या है, इसको कैसे पढ़ना है और कैसे इनको याद करना है। तो आज इसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और ऐसी ट्रिक को समझेंगे कि जिससे ये सारे के सारे हमको एक ही बार में याद हो जाएं और हम उसको भूलें भी ना। तो ऐसी कौन सी ट्रिक है जिसको हम लगा दें कि ये याद हो जाए। तो ऐसी वैसे तो इसकी कोई भी ट्रिक नहीं होती है, इसको कैसे याद किया जाए, लेकिन मैं आप लोगों को एक जेन्युइन ट्रिक बताऊंगा, एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अगर आप उसको इसमें दो चार बार भी फिट कर देते हो तो आपको क्या है, इसका ये सारा का सारा आपको याद हो जाएगा। तो ऐसी मेरे पास सभी की मैंने इसी, इसी तरह की मैंने स्लाइडें बना रखी हैं, जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, और भी स्लाइडें करीब इकतालीस चालीस मतलब इसके नाम हैं, जिसमें ये क्या है, वर्तमान में कौन क्या है, और मैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट लेके आया हूँ, तो वही हमको आज पढ़ना है। तो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक गुजारिश है, अगर, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं। अब क्या है, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति से। तो देखते हैं सबसे पहला क्या है आपका, भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति हैं, तो ये कौन है आप लोगों को मैं बताता हूँ। जो भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति हैं वो कौन है, वो आपकी कौन है, द्रौपदी मुर्मू है। ये एक लेडी है और ये इंडिया की पहली नहीं मतलब दूसरी लेडी है जो भारत की क्या है, राष्ट्रपति बनी है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए ये ट्राइब्स में कौन है, मतलब पहली ट्राइबल तो है, तो ट्राइबल में अगर पूछा जाए तो ये पहली महिला है। वैसे आपकी कौन सी है, दूसरी महिला है ओवरऑल, और पहली महिला जो है वो आपकी कौन है, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आपका क्या है, भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति कौन है। भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति, तो चौदहवें जो उपराष्ट्रपति हैं वो आपके कौन है, जगदीप धनखड़ हैं। कौन है, जगदीप धनखड़ हैं, जिनको मैं, मैंने जब पहली बार इनको पढ़ा जगदीप धनखड़, तो मुझे लगा कि जगदीप अनपढ़ हैं, लेकिन ये क्या है, जगदीप धनखड़ हैं, अनपढ़ नहीं है। भारत के उपराष्ट्रपति हैं, चौदहवें उपराष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, नेक्स्ट आपके भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री। तो बताना है आप लोगों को भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री आपके कौन है, तो वो हैं आपके नरेंद्र सिंह मोदी, यानी कि नरेंद्र मोदी जो कि आपके पंद्रहवें प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष। सत्रहवीं जो लोकसभा चल रही है उसके अध्यक्ष आपके कौन है, उसके जो आपके अध्यक्ष हैं वो आपके हैं ओम बिरला जी हैं। कौन है, ओम बिरला आपके कौन है, कहीं कहीं पे ओम बिरला भी लिखा होता है तो आप इससे कंफ्यूज नहीं होना, यही होते हैं वो। नेक्स्ट आपका क्या है, भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश। तो पचासवें जो मुख्य न्यायाधीश हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, पचासवें हैं, वो आपके कौन है, डी वाई चंद्रचूड़ है। कौन है, डी वाई चंद्रचूड़ है।
नेक्स्ट आपका क्या है, मुख्य चुनाव आयुक्त, जिनको क्या बोला जाता है, चीफ इलेक्शनर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर बोला जाता है। तो ये आपके इंडिया के कौन है, chief election commission of India, मुख्य चुनाव आयुक्त आपके कौन है, तो मुख्य चुनाव आयुक्त आपके कौन है, राजीव कुमार जी हैं। याद रखना दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है आपके, देखिए भारत के राष्ट्रपति आपके कौन है, द्रौपदी मुर्मू हैं। भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ हैं। भारत के प्रधानमंत्री आपके नरेंद्र मोदी हैं। सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला हैं और पचासवें आपके कौन है, सीजीआई आपके कौन है, डी वाई चंद्रचूड़ हैं। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया आपके कौन है, मुख्य चुनाव आयुक्त आपके राजीव कुमार है। नेक्स्ट आपका क्या है, भारत के सोलिसिटर जनरल आपके कौन है, भारत के सोलिसिटर जनरल आपके कौन है, तुषार मेहता जी आपके कौन है, भारत के सोलिसिटर जनरल हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, भारत के महान्यायवादी, भारत के महान्यायवादी आपके कौन है, ये आपके कौन है, ये आपके कौन है, हरिवंश कौन है, आर वेंकट रमन। हरिवंश राय तो आपके वो उसके होंगे, अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या होंगे, अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ वो क्या बोलते हैं, सलाहकार आपके होंगे उसमें होते हैं। तो महान्यायवादी आपके कौन है, आर वेंकट रमन है। तो याद रखना आर वेंकट रमन भारत के महान्यायवादी हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, नियंत्रण और महालेखा परीक्षक, जो कि कैग होता है, कौन होता है, कैग होता है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जिसको कैग बोलते हैं। कंप्ट्रोलर ऑडिटर जनरल, ये भारत के बहुत ही उच्च पद होते हैं और एक स्वतंत्र पद होता है, आपके संविधान में दिया हुआ है, इसका जिक्र भी दिया हुआ है। और इसके आज जो वर्तमान में जो इसके जो इस पद को धारण किए हुए हैं वो कौन है आपके, गिरीश चंद्र मुर्मू हैं। नेक्स्ट आपके राज्यसभा के महासचिव, राज्यसभा के महासचिव आपके कौन है, पीसी मोदी हैं। कौन है, पीसी मोदी हैं। और अगर आपके प्रधानमंत्री पूछे जाएं तो आपके पीएम मोदी हैं, और अगर आपके राज्यसभा के महासचिव पूछे जाएं तो पीसी मोदी हैं। तो ये पीसी मोदी और पीएम मोदी आप याद रखना, पीसी मोदी कौन है और पीएम मोदी कौन है, ये दो अलग-अलग पर्सनालिटी हैं, तो इनको आप याद रखना। नेक्स्ट आपका क्या है, मुख्य चुनाव आयुक्त। अब मुख्य चुनाव आयुक्त और आपके क्या है, मुख्य आपके एक तो क्या है, ये मुख्य सूचना आयुक्त है, चुनाव आयुक्त नहीं है, कौन है, मुख्य सूचना आयुक्त और मुख्य चुनाव आयुक्त। मैं इसमें हमेशा ही कंफ्यूज होता हूँ, लेकिन मुख्य सूचना आयुक्त आपके अलग हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त आपके अलग हैं। तो मुख्य चुनाव आयुक्त अभी हमने देखा राजीव कुमार हैं, और मुख्य सूचना आयुक्त आपके कौन है, यशवर्धन कुमार सिन्हा हैं। कौन है, यशवर्धन कुमार सिन्हा। नीति आयोग के अध्यक्ष, नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं दोस्तों वो आपके कौन है, नीति आयोग के अध्यक्ष आपके कौन होते हैं, प्रधानमंत्री जी होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, यानी कि मोदी जी हैं, नरेंद्र मोदी जी हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष जो वर्तमान में आपके हैं वो आपके कौन है, वर्तमान में जो आपके नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं वो आपके कौन है, सुमन के बेरी हैं, सुमन के बेरी। और नीति आयोग के सीईओ कौन है, नीति आयोग के जो सीईओ हैं वो आपके कौन है, बीबीआर, बीवीआर सुब्रमण्यम है।
राज्यसभा के उपसभापति। अब यहाँ पे राज्यसभा के उपसभापति की बात हो रही है, तो राज्यसभा का जो उपसभापति है वो कौन है? देखिए एक होता है राज्यसभा का सभापति, सभापति होते हैं जो राज्यसभा के, वो आपके भारत के उपराष्ट्रपति को ही राज्यसभा का सभापति कहा जाता है। लेकिन राज्यसभा के उपसभापति की बात की गई है तो यहाँ पे आपके कौन है? ये आपके हरिवंश नारायण है। कौन है? हरिवंश नारायण जी आपके कौन है? राज्यसभा के उपसभापति हैं। और यही मैं अभी उसमें पीछे कंफ्यूज हो रहा था, क्या है? तो ये हरिवंश नारायण आपके कौन है? राज्यसभा के उपसभापति हैं। और जो नेक्स्ट आपका क्या है? लोकसभा के सचिव, लोकसभा के महासचिव आपके कौन है? तो लोकसभा के जो महासचिव हैं दोस्तों, जैसे कि लोकसभा में आपके कौन है? पीएम मोदी आपके कौन है? प्राइम मिनिस्टर हैं। और लोकसभा के महासचिव की बात करें तो उत्पल कुमार सिंह है। कौन है? उत्पल कुमार सिंह आपके कौन है? लोकसभा के महासचिव होते हैं। नेक्स्ट आपका क्या है? राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार आपके कौन है? अजीत डोभाल जी। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल। और जो आपके उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं वो आपके कौन है? वो आपके पंकज कुमार सिंह हैं। उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार आपके पंकज कुमार सिंह हैं। और नेक्स्ट आपके जो मुख्य आर्थिक सलाहकार होते हैं, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर होते हैं, वो आपके कौन है? वो आपके कौन है? बी अनंत नागेश्वरन जी आपके कौन है? मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष, जो आपका वित्त आयोग है उसके जो पंद्रहवें आपके अध्यक्ष हैं, तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष आपके एन के सिंह हैं, जिनको एन के सिंह का फुल नाम क्या है? नंद किशोर सिंह इनका नाम होता है। यहाँ पे इनका शॉर्ट नेम आपका लिख के लाया हूँ, क्या एन के सिंह। इनका फुल नेम भी मैं ऐड कर दूंगा जिससे आप लोगों को पढ़ने में कोई असुविधा ना हो। नेक्स्ट आपका क्या है? बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष, एक विधि आयोग बनाया जाता है तो उसके जो अध्यक्ष हैं वो आपको बताना है। तो वो आपके कौन है? ऋतुराज अवस्थी जी हैं। बाईसवें जो विधि आयोग अध्यक्ष हैं वो आपके कौन है? ऋतुराज अवस्थी जी हैं। और भारतीय रेलवे बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं वो आपके कौन है? भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष आपके कौन है? अनिल कुमार लोहाटी जी हैं। पहले अश्विनी जो होते थे, अब क्या है आपके? अनिल कुमार लोहाटी हैं। नेक्स्ट आपका क्या है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। ये क्या होता है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग आपका एक आयोग होता है, जैसे कि एक मानवाधिकार आयोग होता है, ऐसे national right commission, national human right commission होता है। तो उसके आयोग के अध्यक्ष आपके कौन है? उसके जो अध्यक्ष हैं वो आपके कौन है? अरुण कुमार सिंह हैं। अरुण कुमार सिंह राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट आपका क्या है? अल्पसंख्यक आयोग। अल्पसंख्यक आयोग यानी कि माइनॉरिटी कमीशन जो होता है, जो अल्पसंख्यक लोगों के लिए बनाया जाता है, जैसे कि हिंदू, हिंदू को छोड़ दिया जाए तो मुस्लिम, सिख और जो भी आपके होते हैं जिनकी संख्या बड़ी कम होती है उनको अल्पसंख्यक बोलते हैं। और उनके लिए एक आयोग बनाया गया है, उनके आयोग के अध्यक्ष आपके कौन है? इकबाल सिंह लालपुरा उनके कौन है? अध्यक्ष हैं। तो ये सारी बातें आप लोगों को याद रखना है।
और आज की जो क्लास है दोस्तों यहीं पे रहने वाली है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ इनको याद करने की ट्रिक। तो वो आपकी ट्रिक क्या होने वाली है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे आप लोग उनको याद कर सकते हो। तो मैं अभी आपको उस पर ले चलता हूँ। अब इनको कैसे याद करना है, जैसे मैं फिर से आपको क्या है पिछली स्लाइड पे ले आया हूँ, बिल्कुल शुरू से लेके आया हूँ। इनको याद कैसे करना है, जैसे कि आप लोगों को याद करना है तो फटाफट आप इनको इनको क्या है दो तीन बार रीडिंग लगानी पड़ेगी। कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको क्या है फटाफट इसकी रीडिंग लगानी है। जैसे कि भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोकसभा के सत्तरवें जो लोकसभा है उसके अध्यक्ष ओम बिरला, पचासवें न्यायाधीश आपके डी वाई चंद्रचूड़, मुख्य चुनाव आयुक्त आपके राजीव कुमार, सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता, न्यायवादी महान्यायवादी आपके कौन है आर वेंकट रमन है। बस ऐसे आपको क्या है इसकी रीडिंग लगानी है। फिर आगे आए तुरंत नियंत्रक महालेखा यानी कैग आपके कौन है गिरीश चंद्र मुर्मू है। राज्यसभा के महासचिव पीसी मोदी, मुख्य सूचना आयुक्त यशवर्धन कुमार सिन्हा, नीति आयोग के अध्यक्ष मोदी जी, नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी, सीईओ आपके नीति आयोग के बीवीआर सुब्रमण्यम और राज्यसभा के उपसभापति आपके हरिवंश नारायण है और लोकसभा के महासचिव आपके उत्पल कुमार हैं। तो ऐसे आपको क्या है इनकी रीडिंग लगानी होती है। क्या लगानी है आपको इनकी रीडिंग लगानी है। बार बार इनको क्या करना है रीड लगाना है। बस बार बार दो तीन बार अगर आप ऐसा करेंगे। सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, उपराष्ट्रीय सुरक्षा पंकज कुमार सिंह, आर्थिक बी नागेश्वरन, पंद्रहवें वित्त आयोग एन के सिंह, बाईसवें विधि आयोग के ऋतुराज अवस्थी हैं, रेलवे बोर्ड के अनिल कुमार लोहाटी, मानवाधिकार आपके अरुण कुमार अरुण कुमार सिंह है, अल्पसंख्यक आपके इकबाल सिंह लालपुरा हैं। तो ऐसे आपको क्या है इनकी क्या है एक तरीके से रीडिंग लगानी। फिर से एक बार आपको क्या करना है रीडिंग लगा देना है। क्या लगाना है फिर से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ओम बिरला आपके कौन है लोकसभा के अध्यक्ष, पचा सीजीआई आपके जी वाई चंद्रचूड़, मुख्य चुनाव आयुक्त मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार, सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता, महान्यायवादी आपके आर वेंकट रमन। फिर से आपको क्या है इसकी रीडिंग लगा देनी है। क्या दो तीन बार अगर आपने लगा दी तो आपको ऑटोमेटिकली आपको फिर ये नाम याद हो जाएंगे। आप देखते ही इनका नाम बोल देंगे कि कौन क्या है। तो कौन क्या है आप बता देंगे। कौन कहेगा आपके गिरीश चंद्र मुर्मू, राज्यसभा के महासचिव पीसी मोदी, सूचना आयुक्त आपके यशवर्धन कुमार सिन्हा, नीति आयोग के अध्यक्ष आपके मोदी जी, उपाध्यक्ष आपके सुमन बेरी, सीईओ आपके कौन है बीवीआर सुब्रमण्यम, राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण, लोकसभा के महासचिव आपके कौन है उत्पल कुमार सिंह है। ऐसे आप अगर इनकी रीडिंग लगाते हैं और इसके अलावा आपकी कोई ट्रिक नहीं होती है, आप कोई भी ट्रिक आप अपना लें वो ट्रिक आपकी, क्योंकि ये जब बदलते रहते हैं ना तो फिर ट्रिक काम नहीं करती है, क्योंकि ये बदलते रहते हैं, पद बदल गया ट्रिक आपकी पुरानी, फिर नई ट्रिक बनाओ, नई ट्रिक में नया जोर लगाओ। लेकिन आपको ट्रिक लगाने से बेहतर है आप ट्रिक याद करते हैं उस पद को ही याद कर लिया जाए तो क्या होगा, क्योंकि आपको इंपॉर्टेंट पद है, आपको क्या है दो चार बार रीडिंग लगा दी तो आपके याद हो जाएंगे। सुरक्षा सलाहकार आपके राष्ट्रीय अजीत डोभाल हैं, उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पंकज कुमार सिंह है, मुख्य आर्थिक सलाहकार बी अनंत नागेश्वरन, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह, बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष ऋतुराज अवस्थी, भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष अनिल कुमार लोहाटी हैं और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष आपके कौन है अरुण कुमार सिंह हैं।
अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष आपके इकबाल सिंह लालपुरा हैं। तो ऐसे आप इनकी रीडिंग लगाएंगे तो आपको ये जल्दी याद हो जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है, अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए क्या है आप लोग इसको बार बार देखिए और बार बार इसको क्या करिए, एक तरीके से रीडिंग इसकी लगाइए। और इसका नेक्स्ट पार्ट आपको देखना है, उसमें आपको क्या है कंप्लीट इसकी जानकारी मिलेगी और इसकी पीडीएफ भी मिलेगी। तो अभी के लिए धन्यवाद।